Bangladesh के सदरघाट स्थित जगन्नाथ यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट TITHI SARKAR दुर्गा पूजा मंडप के दर्शन के लिए जाते समय गायब हो गई और उनका छह दिन से कोई अता पता नहीं है। TITHI SARKAR को यूनिवर्सिटी द्वारा भी सस्पेंड कर दिया गया था। उन पर आरोप लगा था कि उन्होंने Facebook पर इस्लाम और पैगंबर Muhammad पर टिप्पणी की है, जो वहां ईश निंदा के तहत आता है। हालांकि हिंदू संगठनों ने उन पर लगे हुए आरोपों को झूठा बताया। तिथि जूलॉजी की स्टूडेंट है। उन्हें सोशल मीडिया के माध्यम से धार्मिक भावनाओं का अपमान करने के आरोप में जगन्नाथ यूनिवर्सिटी ने नियम 2005 की धारा 11 बाई 10 के तहत विश्वविद्यालय से अस्थायी रूप से सस्पेंड कर दिया गया। उन्हें कारण बताओ नोटिस में भी पूछा गया कि आखिर विश्वविद्यालय उन्हें हमेशा के लिए क्यों ना सस्पेंड कर दे। तिथि ने 24 अक्टूबर को अपने सस्पेंशन के विरुद्ध एक प्रदर्शन भी किया था। थर्ड ईयर के स्टूडेंट TITHI SARKAR संडे को यानी अक्टूबर 25 को दुर्गा पूजा मंडप के दर्शन के लिए जा रही थी। उससे पहले वो पल्लाबी पुलिस स्टेशन भी गई थी। उनकी बहन स्मृति ईरानी ने थाने में शिकायत भी दर्ज कराई है। पुलिस का कहना है कि वो छात्रा की तो तलाश कर रही है, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं पता चला है। पुलिस का कहना है कि तिथि ने अपने Facebook अकाउंट हैक होने को लेकर भी मामला दर्ज कराया था। जगन्नाथ विश्वविद्यालय ने एक कमेटी बनाकर तिथि की टिप्पणियों की जांच के लिए तीन सप्ताह में रिपोर्ट देने को कहा। विश्वविद्यालय ने इस बात से इनकार किया है कि उनको किसी भी तरह की खबर नहीं है कि उनकी स्टूडेंट गायब हो चुकी है। यूनिवर्सिटी का कहना है कि अभी तक परिवार वालों ने इस बारे में कुछ भी नहीं बताया यूनिवर्सिटी को। पत्रकार शमी हक ने सोशल मीडिया पर तिथि के सस्पेंशन ऑर्डर को शेयर भी किया और लिखा कि फ्रांस विरोधी प्रदर्शन अब एक भयानक दृश्य में बदलता जा रहा है। Bangladesh में भी पाकिस्तान की तरह हिंदुओं को प्रताड़ित करने की खबरें आती रहती हैं। जुलाई 2019 में माइनॉरिटी हिंदू की दुर्दशा को बयां करने वाली एक महिला, जिसके ऊपर Bangladesh में देशद्रोह का मुकदमा चलाने का निर्णय लिया था। Bangladesh हिंदू बौद्ध क्रिश्चियन यूनिटी काउंसिल की पदाधिकारी सचिव प्रिया साहा ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से भी कहा था कि उसके देश में माइनॉरिटीज को बहुत ज्यादा परेशान किया जा रहा है।